Hello everyone, welcome back to this YouTube channel. आज है 31 July. इस सेशन में the Hindu editorial का vocabulary कवर करते हैं। तो अगर आप किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम का प्रिपरेशन कर रहे हैं तो वीडियो लास्ट तक जरूर देखिएगा। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। जल्दी से इसको लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए देखते हैं आज का वर्ड क्या रहने वाला है। वर्ड की बात करें तो पहला वर्ड है इंटेंशन। इंटेंशन के लास्ट में आई ओ एन आया है। जब भी वर्ड के लास्ट में आई ओ एन दिखे वर्ड नाउन की तरह काम करेगा। इसके मीनिंग की बात करें तो इसका इंग्लिश में मीनिंग हो जाएगा एन एम और प्लान, यानी कि कोई एक एम। एम मतलब क्या होता है? कोई लक्ष्य, उद्देश्य या फिर इरादा, या प्लान मतलब होता है योजना। तो इसका हिंदी मीनिंग इरादा हो जाएगा, योजना हो जाएगा, लक्ष्य हो जाएगा। सिनोनिम्स की अगर हम बात करें तो एम, एम मतलब लक्ष्य, होप मतलब आशा, मोटिव, ऑब्जेक्टिव मतलब उद्देश्य। ये सारे क्या हो गए? सिमिलर वर्ड हो गए, जिसका मीनिंग होता है इंटेंशन का जो मीनिंग है इरादा, ठीक है, सेम, यानी कि इन सब का मीनिंग सेम है। एंटोनिम्स की बात करें तो फ्लेक्सिबल हो जाएगा, इनडिफिनिट हो जाएगा, सॉफ्ट हो जाएगा या फिर ट्रिवियल हो जाएगा। तो ये सारे अपोजिट वर्ड हो गए। यहाँ पे आप फ्लेक्सिबल में बी एल ई देख रहे होंगे और ट्रिवियल में ए एल। तो चाहे ए एल हो या फिर बी एल ई, ये दोनों के दोनों एडजेक्टिव सफिक्स है। ये चीज़ आपको नोट डाउन कर लेना है, ठीक है। तो यहाँ पे पिक्चर भी देख सकते हैं कि अगर आपका इंटेंशन अच्छा होगा तो आप सही रास्ते पे चलेंगे, अगर आपका इंटेंशन खराब होगा तो आप गलत रास्ता को चूज करेंगे। नेक्स्ट वर्ड दिया गया इंक्लूजन। इंक्लूजन भी नाउन हो गया क्योंकि आई ओ एन सफिक्स लगा है लास्ट में। इसके मीनिंग की बात करें तो इसका मीनिंग होता है द एक्ट ऑफ इंक्लूडिंग, यानी कि ऐसा एक्ट जिसमें किसी चीज़ को इंक्लूड किया जा रहा है, यानी कि शामिल किया जा रहा है। तो समावेश इसका हिंदी मीनिंग हो जाएगा। सिनोनिम्स की हम बात करें तो इनकॉर्पोरेशन, एडिशन, इंसर्शन, इंट्रोडक्शन और इन्वॉल्वमेंट, ये सारे सिमिलर वर्ड हो गए, ठीक है। यानी किसी चीज़ को ऐड कर रहे हैं, इंसर्ट कर रहे हैं, इंट्रोड्यूस कर रहे हैं या फिर इन्वॉल्व कर रहे हैं सबको, उसको बोलते हैं इंक्लूजन। अगर एंटोनिम्स की बात करें तो एक्सक्लूजन हो जाएगा, ओमिशन हो जाएगा, अब्सेंस हो जाएगा और एक्सेप्शन हो जाएगा। तो ये सारे अपोजिट वर्ड हो गए इंक्लूजन के, ठीक है। अब चलिए इससे रिलेवेंट पिक्चर देख लेते हैं। तो जैसे यहाँ पे पिक्चर में देख सकते हैं कि इस मान लीजिए किसी ऑफिस का पिक्चर दिखाया गया है जिसमें बहुत सारे लोग इंक्लूड है, यानी कि शामिल है। अगला वर्ड दिया गया एक्सप्रेस्ड। एक्सप्रेस्ड यहाँ पे वर्ब की तरह काम कर रहा है, जिसका मीनिंग होता है to show something such as a feeling और an opinion by words और एक्शन। तो एक्सप्रेस्ड मतलब होता है शो करना, दिखाना, जैसे कि फीलिंग हो गया या फिर आपका ओपिनियन यानी कि उद्देश्य आपके मन में जो भी चीज़ चल रहा है वो, चाहे वो वर्ड्स यानी कि बोल के या फिर आप करके दिखा रहे हैं, तो उसको एक्सप्रेस्ड बोलते हैं।
अगर इसके हिंदी मीनिंग की बात करें तो व्यक्त होता है, यानी कि व्यक्त करना अपने मन के भाव को, विचार को, ठीक है। सिनोनिम्स की बात करें तो कम्युनिकेट, कन्वे, इंडिकेट या फिर शो, ये सारे सिमिलर वर्ड हो जाएंगे। जैसे आपके मन में जो भी अगर विचार आया है, कुछ फीलिंग्स है, तो आप दूसरों से बात करते हैं, कम्युनिकेट करते हैं, उसको कन्वे करते हैं, दिखाते हैं। एंटोनिम्स की बात करें तो सप्रेस यानी कि उसको दबा लेना मन के अंदर, रिस्ट्रिक्ट यानी कि रोकना, रिस्ट्रेन, स्टिफल, ये सारे अपोजिट वर्ड हो गए। अब चलते हैं अगले वर्ड की तरफ। अगला वर्ड है कंसल्टिंग, जो कि वर्ब की तरह काम कर रहा है। अगर इसके मीनिंग की बात करें तो इसका मीनिंग होता है सीक इन्फॉर्मेशन और advice from someone specially an expert और प्रोफेशनल। तो कंसल्टिंग मतलब होता है सीक, सीक मतलब क्या होता है, सबसे पहले सीक मतलब होता है खोजना, तलाशना, ठीक है। तो इन्फॉर्मेशन लेना किसी से या फिर एडवाइस यानी कि सलाह लेना, सूचना सलाह लेना, उससे जो क्या हो एक्सपर्ट हो यानी कि माहिर हो या फिर प्रोफेशनल हो। जैसे मान लीजिए कि डॉक्टर से हम लोग कंसल्ट करते हैं तो डॉक्टर क्या होता है, इलाज करने में माहिर होता है, एक्सपर्ट होता है, उससे हम लोग कंसल्ट करते हैं, ठीक है। या फिर एडवाइस किससे लेते हैं तो लॉयर से लेते हैं। इसका मीनिंग हो जाएगा परामर्श हो जाएगा। अगर सिनोनिम्स की बात करें तो आर्ग्यू हो जाएगा, ब्रेनस्टॉर्म, कंसीडर या फिर डेलिबरेट, ये सारे एंटोनिम्स हो जाएंगे। सिनोनिम्स की बात, सॉरी सिनोनिम्स हो जाएंगे। एंटोनिम्स की बात करें तो इग्नोर, निगलेक्ट, आंसर या फिर रिप्लाई, ये सारे अपोजिट वर्ड हो जाएंगे। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ दो लोग पिक्चर में आपस में क्या कर रहे हैं, कंसल्ट कर रहे हैं। नेक्स्ट वर्ड दिया गया है प्रोमिनेंट, जो कि एडजेक्टिव की तरह काम कर रहा है, जिसका मीनिंग होता है इंपॉर्टेंट और फेमस। कोई चीज़ जो फेमस यानी कि प्रसिद्ध और महत्वपूर्ण हो उसको प्रोमिनेंट बोलते हैं, जिसका हिंदी मीनिंग प्रमुख हो जाएगा। अगर सिनोनिम्स देखें इसका तो आउटस्टैंडिंग, रस्टिंग, बीटलिंग या फिर बल्गिंग हो जाएगा। क्या क्या हो जाएगा तो आउटस्टैंडिंग, रेस्टिंग, बीटलिंग और बल्गिंग। अब अपोजिट वर्ड देख लेते हैं यानी कि एंटोनिम्स, तो क्या हो जाएगा, डिप्रेस्ड हो जाएगा, इनकॉन्स्पिशियस हो जाएगा, इनविजिबल हो जाएगा और ऑब्सक्योर हो जाएगा। तो ओ यू एस आया है किसमें, इनकॉन्स्पिशियस में, तो ओ यू एस भी नोट डाउन कर लीजिए जो कि एडजेक्टिव सफिक्स होता है। और इनविजिबल में बी एल ई आया है तो बी एल ई भी एडजेक्टिव सफिक्स होता है। तो साथ में सफिक्स जो बता रहे हैं उसे नोट डाउन करते रहिएगा, क्योंकि नोट डाउन करने से चीज़ें जल्दी से याद हो जाती है। अब चलिए होमवर्क के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। तो अगर आप सेशन रेगुलर देख रहे हैं तो होमवर्क भी कीजिए। होमवर्क में हम आपको ज़्यादा कुछ नहीं, बस यही बोलते हैं कि जितना भी आपसे सेंटेंस बनता है यहाँ पे जो वर्ड सीख रहे हैं उससे वो सेंटेंस बनाइए और कमेंट सेशन में कमेंट कीजिएगा। अगला वर्ड दिया गया सस्पेक्ट्स, जो कि वर्ब की तरह काम कर रहा है, जिसका अगर मीनिंग देखें तो मीनिंग होता है हैव एन आइडिया और impression of the existence, presence और truth of something without certain proof. तो सस्पेक्ट मतलब होता है बिना किसी खास प्रूफ के, किसी मान लीजिए कोई आइडिया है, मतलब कोई विचार, कोई इम्प्रेशन या किसी चीज़ का लोग एग्जिस्टेंस कर रहे हैं। जैसे कुछ लोग भूतों में एग्जिस्टेंस कर लेते हैं कि भूत होता है, घोस्ट, या उस कहीं पे भूत है, प्रेजेंस होना और कि कोई सच्चाई जिसमें विश्वास कर लेते हैं वो भी बिना किसी प्रूफ के, तो उसको बोला जाता है सस्पेक्ट्स, यानी कि संदिग्ध, इसका हिंदी मीनिंग हो जाएगा। सिनोनिम्स की बात करें तो ओपन, सूडो, डाउटेबल या फिर थिक, ये सारे सिमिलर वर्ड हो जाएंगे। अपोजिट वर्ड देखें तो इनोसेंट, नॉन, ट्रस्टेड या फिर ट्रस्टवर्दी, तो ये सारे अपोजिट वर्ड हो जाएंगे, ठीक है, यानी कि एंटोनिम्स। यहाँ पे पिक्चर भी देख सकते हैं, साथ में जो भी पिक्चर लगाया गया है उसे देखते रहिएगा। नेक्स्ट वर्ड है सबवर्सिव। सबवर्सिव एडजेक्टिव की तरह काम कर रहा है, जिसका मीनिंग होता है undermine the power and authority of an establish system और इंस्टीट्यूशन, यानी कि किसी चीज़ का अधिकार यानी कि अथॉरिटी और पावर को अंडरमाइन करना, चाहे वो मतलब इस कोई भी एस्टेब्लिश सिस्टम हो, यानी कि स्थापित किया गया कोई तंत्र हो या कोई संस्था हो, उसको तो नष्ट कर देना, इसका हिंदी मीनिंग हो जाएगा, क्या हो जाएगा, नष्ट कर देना, ठीक है। द पर एकले छूट गया, द देना हो जाएगा। अगर सिनोनिम्स की बात करें तो करप्ट, डिबेस, ओवरथ्रो या फिर परवर्ट हो जाएगा। अब एंटोनिम्स देखते हैं तो एड हो जाएगा, हेल्प हो जाएगा, इम्प्रूव हो जाएगा और प्यूरिफाई हो जाएगा। ये सारे अपोजिट वर्ड हो गए। अगले वर्ड की तरफ बढ़ते हैं। अगला वर्ड दिया गया है हैच। हैच यहाँ पे वर्ब की तरह काम कर रहा है, जिसका मीनिंग होता है open and produce a young one, young animals, यानी कि जो चीज़ ओपन हो रहा है और वो प्रोड्यूस कर रहा है एक यंग एनिमल्स को। जैसे एग होता है तो एग हैच होता है, ठीक है, अंडा फूटता है तब उसमें से बच्चे निकलते हैं। तो इसका हिंदी मीनिंग बनना हो सकता है। सिनोनिम्स की बात करें तो ब्रीड, कंसीव, कॉनकॉर्ट या फिर डिवाइस, ये सारे सिमिलर वर्ड हो गए। अपोजिट वर्ड्स देखें यानी कि एंटोनिम्स तो डिस्ट्रॉय, डिस्करेज, डिसऑर्गेनाइज या फिर डिसुएड हो जाएगा। चलिए पिक्चर देख लीजिए। तो यहाँ पे अंडे का पिक्चर दिखाया गया, जो अंडा होता है उसे जो चिड़िया होती है या मुर्गे मुर्गी सॉरी मुर्गी वो उसे सेता है, यानी कि सेती है, ठीक है, सेता नहीं है, सेती है। तो उसके बाद से उस क्या होता है, कुछ टाइम बाद वो अंडा फूटता है, ठीक है, और उसमें से चूजा निकलता है। तो अंडे को जो फूटना होता है उसको हैच बोलते हैं। अगला वर्ड दिया गया एक्सक्यूटिंग, जो कि वर्ब की तरह काम कर रहा है, जिसका मीनिंग होता है the carrying out of a plan, order और कोर्स ऑफ एक्शन, यानी कि कोई प्लान है, कोई योजना या कोई आदेश दिया गया है या कोर्स ऑफ एक्शन, उसको कैरी आउट करना, यानी कि उसको एक्सक्यूट करना, ठीक है, यानी कि क्रियान्वयन इसका हिंदी मीनिंग हो जाएगा। सिनोनिम्स की बात करें तो अकॉम्प्लिश, अचीव, डिस्चार्ज या फिर इफेक्ट हो जाएगा, यानी कि जो काम दिया गया उसको करके उसको अकॉम्प्लिश करना, हासिल करना, डिस्चार्ज करना या प्रभावित करना। अगला अगर एंटोनिम्स देखें तो क्लीमेंसी, कम्यूटेशन, फॉरबियरेंस या फिर फॉरगिवनेस हो जाएगा। तो ये सारे अपोजिट वर्ड हो गए। नेक्स्ट और आज के सेशन का लास्ट वर्ड है, वर्ड है प्रोबिंग, जो कि वर्ब की तरह काम कर रहा है, जिसका मीनिंग होता है a blunt ended surgical instrument use for exploring a wound और पार्ट ऑफ द बॉडी। तो प्रोबिंग मतलब होता है एक तरह का ब्लंट सर्जिकल इंस्ट्रूमेंट जिसका प्रयोग किया जाता है किसी घाव को या शरीर को एक्सप्लोर करने के लिए, जांचने के लिए, पता लगाने के लिए। तो जांच इसका हिंदी मीनिंग हो जाएगा। सिनोनिम्स की बात करें तो इन्वेस्टिगेशन, एग्जामिनेशन, इनक्वेस्ट या फिर स्क्रूटनी हो जाएगा।
तो इन्वेस्टिगेट मतलब क्या होता है, जांच करना। एग्जामिन मतलब भी जांच करना होता है। इनक्वेस्ट, स्क्रूटी मतलब ढंग से देखना, किसी चीज़ को पता लगाना। एंटोनिम्स की बात करें तो जेंटल, इडियोटिक, काइंड या फिर नाइस हो जाएगा। एक मिशन प्रोब भी लॉन्च किया गया था जिसमें सूरज को जांच किया गया था, सूरज के बारे में, तो इसलिए यहाँ पे वो वाला पिक्चर इंसर्ट कर दिए हैं ताकि आप समझ पाएँ। तो आई होप आपको सेशन अच्छा लगा होगा। तो आज के लिए इतना ही। आज का सेशन यहीं पे समाप्त हुआ। सेशन कैसा लगा कमेंट सेशन में ज़रूर बताइएगा। तो मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग। जय हिंद।